दावुधारी देवना करार सावुल इस्राइलना पहला राजा हता तो उच्चा अनसुंदर हता जिसा ते लोकासी इच्छा हती एक दम तिसाज इस्राइल वर तेना राज करूना थोड़ा कवर्षा सामा सावुल एक बेश राजा हता पन मागुन तो एक दूस्ट मानुस बनी गे जेनी देवनी गोठी साला नहीं मानना ते साथी देवनी एक दूसरे मानुस ला पसंद करा जो एक दिस तेने जागा वर राजा बनी देवनी दावुद नावना एक जुआन इस्राइली गोहला पसंद करीनी एक दिस साउल ने जागा वर राजा हुईला साटी तयार करूला सरुवात करना दाउद बेतलेहें साहर ना एक बारदी हता खुब समय पुड़ दाउद नी सी अन नडगला मारी टाकने काका दाउद मार्फ ते राखवाली करता समय तेने बाहासने मेंडा सावर तेही हुमला करेल हता दाउद एक नम्र अन धार्मिक मनूस हता तेनी देववर भरोशा करा अन तेनी गोटे साहला मानना जदो दाउद आज जूआन गोहोज हता तेनी उच्चा ताड गोल्यातने इरूध लड़ाई करना गोल्यात एक खुब चांगला सैनिक हता, तो खुब मजबूत अनलग भग तीन मिटर उच्चा हता, पंदेवनी गोल्यात ला मारूला अन इस्रायल ला बचूला साथी दावुद ला सहाई करना, तेने मागुन दावुद नी इस्रायल दुश्मन सावर खुब वखत विजय म बनी गे, अन तेनी खुब लडाई सामा इस्रायली सेना नी आगेवानी करना, लोका तेला पकावानना, लोका सी दावुद वर होडी माया करी का, सावुद तेला हेरी बलुला लागी गे, सेले सावुद तेला मारी टाकुला माग हता, ते साथी दावुद तेने थी, अन त तेने सैनिक सापा सुन दपूला साथी रानमा पोड़ी गये। तेने सापा सुन दपूला साथी रानमा पोड़ी गये। तेने यरुसालेम साहरला जिती नी तेला तेनी राजधानी बनवी। जटतो रहना अनराज करना। दावुद चालिस वरस पावत राजा रहना। ये समय दर्म्यान इस्राइल सामर्च वाला अनर धन्वान बनी गये। दावुद एक मंदिर बनवूला माग हता। जटो अखा इस्राइल देवनी आराधना करी सकत। अन तेने साथी बलिदान चड़वी सकत। लगभग 400 वरिस पाशून ते लोका मुशानी बनवेल मिलूनी मांडव मा देवनी आराधना करो हता। अन तेने साथी बलिदान चड़वा हता। पन तठ एक नाथान नाव ना एक देव सहुन सिकवनार हता। देवनी तेला दावुद ला ये सांगुला साथी दवाडा। तु खूब लड़ाई लड़ना हाथ। ते साथी तू माने साथी ये मंदिर ला नही बनवी सकस। तुना पोशा येला बनवेल, तरी पन मा तुला खुब आसिर्वाद दिन, तुना एक वंस काइमने साटी माने लोका साहवर, राजाने रुपमा राज करिल, काइमने साटी राज करो वालातो दावूद ना एक मात्र वंस ख्रिस्थ हता, ख्रिस्थ देवने पसंद करेल जो दुनेने लोका से पाप साहपा सुन, बच्वील, जदो दावूद नी नाथाने संदेशला आयकना, तो तेनी देवना धन्यवाद करा, अना तेनी स्तुति करना, देव तेने मानला वद्वी रहनेल, अना तेला खुब आसिर्वाद दे हता, खरे खर दावूद ला माहि तहा का, इस्राइली साला एक लांबा समय पावत, लग भग, हजार वरिश पावत, खृस्तला येवनी वाठेरूला पडिल, दावूद नी खुब वर्षा पावत, नियाई रितिये तेने लोका साहवर राज करना, तेनी खुब मान पूर्वत, देवने गोठी साला मानना, अन देवनी तेला आशिरवाद दिदा, जो के तेने जिवनने अंतमा, तेनी देवनी इरूद कुब मोठा पाप करेल हता, एक दिस दावूद नी, तेने महेलने बहेर हेरा, अन एक सुन्दर बायकोला आंगलता हेरना, तो तिला नहीं वलखा हता, पन तेनी महीती काडी लि एकादला दवाडा, तो तिने हारी निजना, अनतिला परत, घर दवाडी दिना, थोड़ाक समय मागून, बेद सेबा नी इस सांगी नी, दावूद पासी संदेशा दवाडनी का, ती मिहना वाली यहा, बेद सेबा ना गो हो, उरिया नावना एक मानूस हता, तो दावूद पन दुसरला सैनिक, लडाई मा हतात, ते साथी उरिया घर जावला साथी ना पाडी दिना, तहा दावूद नी उरियाला लडाई मा परत दवाडी दिना, अना सेनापतीला तेला इसे जागर आखूला सांगा, जठ दुस्मन अकेसे करता, सक्ति साले होवात, जेती तेला मा तो इसा हुईना का उरिया लड़ाई मा मरी गे、 मागुन दाओद बेद सेवा हरी लगिन करेली ना, मागुन तिनी दाओदने पोशाला जलम दिनी दाओदनी जी करा तेकन देव खुब रगमा हता, ते शाटी तेनी नाथान देव सहुन सिकव नारला दाओदला इसांगुल स पाप किसा कुवेट हता, दाउद नी तेने पापना पस्तावा करा, और देवनी तेला माप करी दिदा, तेना बाकी रहल जीवन मा, तेने कठीन समय मा भी, दाउद देवने मागा मागा चालना, और तेने गोटी साहला मानना. पन दाउद ना पसा मरी गये, ये रिते देवनी दाउदला दंड करा, तेने सिवाई दाउदने मरन पावत, तेने पदरने कुटुमने थोडेक लोका सी, तेने इरूद लडाय करना, और दाउदला तेनी सक्ति कमी हुई गय हती, पन दे विश्वास योग्य हता, और आता भी तेनी तीज करा, भारी जी करूला सटी तेने वाईदा करेल हता, का तो करिल, भले ही दाउदनी तेनी आग्नाना भं करेल हता, मागुन दाउद अन बेद सेवाला दुसरा पोशा हुई ना, अन तेही तेना नाव सुलेमान राखना